हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइब आपको वक्त है ये बताने का कि कैसे राजनीती में नर्से नाराइंड बना दिया जाता है किसी वेक्ति को बीजेपी अध्यास जेपी नड्डा ने कॉंग्रेस के महासचे राहूल गांधी के ट्विटर का जवाब देते देते प्रधानमंती नरेंद्र मोदी की तुलना देव देवताओं से करड़ा दिया दरसल ये पूरा जो बंबाजी चल रही है बयानों की ये चीन सीमा पर हो र साथ नहीं दे रहा है नरेंद्र मोदी इस सुरेंद्र मोदी वो नरों के ही नेता नहीं अब सुरों के भी नेता है ये बात आपके जवान से निकलती है इस बात को समझना चाहिए आपके ट्यूटर से निकलती है इसलिए भगवान भी शुब सोच रहा है इस बात को समझना चाहिए यूशूड अंडर्स्टैंड लेंग्वज ऑफ गॉड मोदी जी नरो के ही नेता नहीं नरो के ही राजा नहीं शुरों के देवताओं के भी राजा इस तरीके की भाषा बनती है यह हमको समझना चाहिए राहुल गांधी से राजनेतिक लड़ाई में बी जेपी के अध्यक्ष जेपी नड़ा ने प्रधान मंत्री मोदी को नरों के साथ साथ तेवताओं का नेता क्यों बताया अब ये समझी राहुल गांदी ने प्रदानमंत्री मोधी पर निशाना साधा जैपान टाइम्स का एक आर्टिक्ल शेयर किया नरेंदर मोधी इस एक्शुली सुरेंदर मोधी तरसल राहुल गांदी लिखना तो सरेंडर चाहते थे लेकिन स्टेलिंग गलत हो गई और राहुल ने सरेंडर की जगा सुरेंडर लिख दिया और खबर लिखे जाने तक सही भी नहीं किया था राहुल के इस ट्वीट के बाद उनका खूब मजा खुड़ा एक ट्विटर यूजर ने राहुल को सुरेंडर का मतलब समझाया तो एक ट्विटर यूजर ने राहूल की जिन्पिंग के साथ तस्विर शेयर कर दी लिखा आप यहाँ है राहूल की इसी गलती को बीजेपी अदेक्ष जेपी नडडा ने तूल दी ब्रधान मंत्री मोधी को भगवानों का भी राजा बता दिया चीन से तनाओं के बीच राहूल गांदी लगातार पियम मोधी पर निशान अफसाद रहे हैं अपने ट्वीट के जर्ये लगातार सवाल कर रहे हैं सरकार पर गहरी नीद में खोने का आरोप लगा रहे हैं राहूल के इन आरोपो पर वीजेपी अद्रेक्ष ने राहूल को विपक्ष में बैठने का ट्यूशन लेने की पेश कस्की है तुम अपने कॉंग्रेस पार्टी के रोड मैप की चिंता करो वो नीचे ही नीचे जा रही है हर दिन जा रही है विपक्ष भी करने नहीं आता मैं तो यह कहूंगा लंबे समय तक विपक्ष में रहा हूँ हमसे ट्यूशन ले लो हम आपको बता देंगे कि विपक्ष किस तरीके से किया जाता है कि करने देंगे जाता है करना है कि जाता है कि उ jan वो कि दाने नहीं है झाल झाल